गणेश उत्सव का पर्व नज़दीक है और आज हम आपको एक ऐसी गणेश जी की प्रतिमा दिखाएंगे जो पूरी तरह से प्राकृतिक है। इस वक्त हम निमोरा में मौजूद हैं और यहाँ पर आप देखेंगे कि एक अलग ही ढंग से गणेश की प्रतिमा को तैयार किया गया है। मूर्तिकार पीलूराम साहू हमारे साथ मौजूद हैं जो इस प्रतिमा के बारे में हमें डिटेल बताएंगे। आप बताइए कि इस प्रतिमा को तैयार करने में आपको कितना वक्त लगा है और ये आइडिया कहाँ से आया?
दरअसल मैं चार पाँच साल से इस, इसके बारे में सोच रहा था कि मेरे को ऐसा टाइप का मूर्ति बनाना है जिसे पूर्ण रूप से प्राकृतिक हो, हर्बल हो। इस टाइप का मतलब मैं बहुत दिनों से पाँच साल चार पाँच साल से मैं सोच रहा था। सोचने के बाद फिर मतलब मैंने इस साल सोचा कि नहीं इस साल बनाया जाए। तो इसको बनाने में मेरे को कम से कम दस दिन लगा है और दस दिन लगा है तो इसमें पूरा मतलब गे-, गेहूं से गेहूं है, चना है, उड़द है, मूंग है और आपका सरसों है और आपका वो मसूर है, ये सभी से मतलब इसका मतलब काम किया हूँ मैं।
अच्छा, कहाँ कहाँ पर किस तरह के पौधे आपने लगाए हैं?
जैसे कि ये फेस में पूरा मतलब ये जो है गेहूं है, ये गेहूं है, ये गेहूं है, इसमें भी गेहूं है, ये आपका मूंग है, मूंग और उड़द है इसमें। और ये जो मुकुट है, ये वो जो मुकुट में चना है और वो है सरसों है और मसूर भी है। और ये जो इसमें चना है, ये एक लड्डू है, लड्डू में चना है। तो पूरे शरीर में गेहूं है और बाकी जहाँ जहाँ पे मतलब ये जो माला है इसमें तो मूंग है करके आपको बताए हूँ। और ये जो धोती है, धो-, तो धोती में आपका पूरा मूंग और उड़द का काम किया गया है। तो इस टाइप का इसका काम किया हूँ।
अगर इस प्रतिमा को कोई लेकर जाता है तो क्या उसे इस प्रतिमा को पानी भी देना पड़ेगा?
बराबर तीन टाइम पानी देना पड़ेगा, एक सुबह, दोपहर में और शाम को। और मतलब उसको एक सा ऐसे बाल्टी में ढालने से नहीं होगा, क्योंकि उसको स्प्रे द्वारा ही किया करना पड़ेगा। और ये ब-, मतलब जैसे हल्का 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 पानी छिड़केंगे तीन बार, वो ऐसी के ऐसी रहेंगे, ये कुछ नहीं होगा ये। और अगर मान लो ज़रूरत से ज़्यादा पानी अगर इसमें डाल देंगे तो ये पूरा मर जाएगा। और इसको चूहा से बचा करके रखना पड़ेगा, चूहा कुतरने का डर है ये। अभी हम लोग तो इसको चूहा से पूर्ण रूप से बचा करके चल रहे हैं कि चूहा कुतर ना दे। ये
अगर इस प्रतिमा के विसर्जन की बात करें तो किस तरह से किया जा सकेगा?
देखिए, इसको तो जैसे कि मान लो जाए, ए, विसर्जन करना है तालाब में भी किया जा सकता है, और नहीं तालाब को अपन मतलब ख़राब नहीं करेंगे ऐसे करके अगर सोचेंगे तो ऊपर से पाइप लगा देंगे, पाइप लगा करके फिर मतलब पानी डालते रहेंगे डालते रहेंगे, वो ऑटोमेटिक वो मिट्टी जो है इसका जो जड़ जो है धुलेगा। और वो एक घंटा में नहीं हो-, होगा ना, इसमें लगातार पानी डालना पड़ेगा, जिससे ज-, जड़ धू-, धुल करके फिर अलग हो करके फिर मिट्टी इतना अलग हो जाएगा, पैरा अलग हो जाएगा। और इस टाइप का मूर्ति जो है इस टाइप का मूर्ति जो है जहाँ तक हो सके मेरा मतलब मानना है कि पूरे Chhattisgarh में तो बना ही नहीं है, जहाँ तक हो सके ये पूरे हिंदुस्तान में नहीं बना है ऐसा टाइप का अभी तक के मूर्ति। ये मेरा पहला प्रयास है। अब इस प्रयास के बाद हो सकता है और कलाकार भाई आने वाले साल में ऐसे टाइप का मूर्ति बनाएंगे, क्योंकि मैंने जितने भी काम किया हूँ नया नया उसका टू कॉपी हुआ है आने वाले साल में। इस बात की मुझे खुशी होता है मैडम कि मैंने जो एक बार शुरू किया उसको हाथों हाथ लोग मतलब पूरे मार्केट में कम से कम बैठाने का, बनाने का कोशिश करता है। इस बात का मुझे खुशी होता है और मैं अपनी पूरे लाइफ को मैं इसी में गुजार दिया, पूरे लाइफ को नया नया करने में।
बिल्कुल, तो आपने देखा कि ये प्राकृतिक गणेश है, इसे हम इको फ्रेंडली गणेश भी बोल सकते हैं और ये जो गणेश की प्रतिमा है वो काफ़ी आकर्षित लग रही है और इस तरह की प्रतिमा, जैसे कि मूर्तिकार ने बताया कि इस तरह की प्रतिमा जो है वो Chhattisgarh में नहीं बनी है अब तक। कैमरामैन दीपक के साथ सुप्रिया पांडे, IBC24 Raipur.